Hi guides AR technical channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप भी phone memory से memory card के अंदर फाइलें ट्रांसफ़र करना चाहते हैं या फ़ोटो या वीडियो ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा समझाऊंगा कि आप phone memory से memory card के अंदर फ़ोटो कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो दोस्तों, उसके लिए सबसे पहले अपने को जाना है फ़ोन में फाइल मैनेजर के अंदर। ये जो दिख रहा है आपको, ऐसा ही फ़ोन में फाइल मैनेजर होगा आपका। फ़ोन के फाइल मैनेजर को ओके करना है दोस्तों। फाइल मैनेजर को जैसे ही ओके करें, उसके अंदर दो, सबसे नीचे दो लिखा आ रहा है फाइलें, उसके अंदर लोकल फाइल्स जो लिखा है उसको क्लिक करना है। लोकल फाइल्स पे दोस्तों मैंने क्लिक किया तो आपके सामने दो ऑप्शन खुल करके आएंगे, डिवाइस स्टोरेज और एसडी कार्ड। तो अपने को डिवाइस स्टोरेज पे क्लिक करना है दोस्तों। डिवाइस स्टोरेज पे जैसे ही क्लिक किया दोस्तों, आपके सामने पूरा डिवाइस स्टोरेज खुल के आ जाएगा। अगर आप जो भी फाइल्स को ले जाना चाहते हैं उसे सेलेक्ट करना है। तो दोस्तों मुझे कुछ फ़ोटोज़ ले जाना तो मैं डी सी एम आई और फिर उसके अंदर कैमरा को ओके करता हूँ। मैंने कैमरा को ओके किया। कैमरा को ओके करने के बाद अपने को कोई भी एक फ़ोटो जैसे सेलेक्ट करना है, एक फ़ोटो भी सेलेक्ट करेंगे तो ऊपर ऑप्शन आएगा सेलेक्ट ऑल। सबको साथ में भेजना चाहते हैं तो सेलेक्ट ऑल ओके कर दीजिए, और अमुक फ़ोटो भेजना चाहते हैं तो इसे डी सेलेक्ट ऑल करके वापस आप जितने फ़ोटो भेजना चाहते हैं वो सेलेक्ट कीजिए। मुझे छः photo memory में भेजना है, जिससे मैंने छः फ़ोटो को सेलेक्ट कर दिया और नीचे जो सी यू टी कट का ऑप्शन दिख रहा है इस पर क्लिक करना है। कट पे क्लिक करने के बाद आपको ऊपर जो एरो दिख रहा है वहाँ से बैक मारना है। Back one, back two, back three जैसे बैक मारते जाएंगे और आपके सामने ये वापस डिवाइस स्टोरेज और एसडी कार्ड आएगा, तो एसडी कार्ड पे क्लिक करना है। एसडी कार्ड क्लिक करने के बाद आप सीधे एसडी कार्ड के फाइल में चले जाएंगे और जहां भी फोटो को आप रखना चाहते हैं वहां पेस्ट कर सकते हैं। मैं पिक्चर्स फोल्डर के अंदर इस फोटो को रखना चाहता हूं। मैंने पिक्चर्स पे क्लिक किया और अब पेस्ट को क्लिक कर दिया और सभी फाइलें memory card के अंदर ट्रांसफर हो गई। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करना। धन्यवाद दोस्तों। और दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।